देवऋषि नारद पत्रकार सम्मान 2023 में इस समारोह में हमारे मुख्य अतिथि राष्ट्रीय स्वयंसेवक के अखिल भारतीय सह प्रचार प्रमुख माननीय नरेंद्र ठाकुर जी, सूचना आयुक्त देश के जाने माने जिनको पढ़ते हुए हम लोग पढ़े हुए हैं, उदय माहुरकर साहब, श्री प्रशांत जैन जी, अशोक जैन जी, अशोक जी, रितेश अग्रवाल जी, प्रिंट और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के हमारे पत्रकार साथियों, देवी एवं सज्जनों, माहुरकर साहब के व्याख्यान के बाद मुझे लगा कि विषय से हटके भी बोला जा सकता है, तो मुझे थोड़ा आसान हो गया। देवऋषि नारद जी के चरणों में प्रणाम करते हुए कि जैसे आदि कवि महर्षि वाल्मीकि थे, उनसे पहले कविता शुरू नहीं हुई थी। मैथुन रथ क्रोंच पंछी के तीर लगने से जो दर्द भरी आवाज़ निकली, उस करुणा से पहली कविता निकली और नारद जी से पहले पत्रकारिता नहीं थी। तो हम लोगों के लिए आदर्श है, लेकिन उस समय पीत पत्रकारिता नहीं थी, ये शब्द बाद में आया। तो हमारे आइडियल वही होने चाहिए और लाल फीता शाही भी शब्द नहीं था। उनका यही था कि जहाँ शोषित पीड़ित वंचित है कोई, या अन्याय अत्याचार शोषण कहीं हो रहा है, या गैर बराबरी हो रही है, उसकी बात को वो भगवान तक पहुंचाते थे। उदाहरण के रूप से चाहे प्रहलाद जी का प्रकरण हो, या अम्बरीश का प्रकरण हो, या ध्रुव जी का प्रकरण हो, अगर ये सूचना संग्रह करके वो नहीं पहुंचाते तो एक एक अनर्थ हो जाता और धर्म अधर्म की लड़ाई में, नीत अनीत की लड़ाई में, सदाचार दुराचार की लड़ाई में, पाप और पुण्य की लड़ाई में, अच्छाई और बुराई की लड़ाई में नारद जी धर्म के साथ रहते थे, न्याय के साथ रहते थे, नीति के साथ रहते थे, सदाचार के साथ रहते थे, सच्चाई के साथ रहते थे। डेमोक्रेसी के चार पिलर हैं, आप तो सब जानते ही हैं, कार्यपालिका, विधायिका, न्यायपालिका और चौथा स्तंभ निश्चित तौर से मीडिया है। मैं नहीं समझता कोई वर्ग, जात, धर्म, क्षेत्र, संस्था, ट्रस्ट, सोसाइटी मीडिया को इग्नोर करके आगे बढ़ सकता है।
कहा जाता था पहले जहाँ ना पहुँचे रवि, वहाँ पहुँचे कवि तो वो कवि आप ही लोग हैं। और कहा जाता था कि साहित्य समाज का दर्पण है तो वो साहित्य यही है, समाज के आप दर्पण हैं। किशन बिहारी नूर ने कहा है कि चाहे सोने में ही मड़वा दो, आईना झूठ नहीं बोलता। लेकिन कभी कभी लगता है कि थोड़ा सा झूठ बोलता है, अर्ध सत्य बोलता है। सारी जड़ की बुरा, बुराई की जड़ मुझे लगता है वो टीआरपी है। ये एक ऐसा शब्द है जिसके पीछे कई बार पत्रकारों की तरफ़ से मालिकों के लिए एक शेर सुनाना चाहता हूँ और सुनाने की हिम्मत कर पा रहा हूँ कि जो ख्वाब थे मेरे जहन में, न कह सका न लिख सका, जो जुबां मिली वो कटी हुई, जो कलम मिला वो बिका हुआ। मुझे लगता है पत्रकार पत्रकार भाई अगर पत्रकार ना होते, बहुत सारा टेप हो रहा है लेकिन मंत्री के रूप में कहने की हिम्मत कर पा रहा हूँ। अगर आप पत्रकार नहीं होते तो नक्सलवादी होते, जिस स्वभाव के होते हैं। आपको गुस्सा आता है शोषण पर, आपको गुस्सा आता है अत्याचार पर, आपको गुस्सा आता है गैर बराबरी पर, आपको बुराई पर गुस्सा आता है। असमानता जहाँ होती है, भ्रष्टाचार जहाँ होता है, उस पर आपकी कलम चलती है। इसीलिए ये स्वभाव के आप बचपन से नहीं होते तो आप कभी पत्रकार नहीं बनते। ये शुरू से ही जो थोड़ा विद्रोही होता है, थोड़ा अन्य समाज के बच्चों से थोड़ा अलग होता है, थोड़ा संवेदनशील भी होता है, कुछ करना चाहता है, कलम से भी बहुत न्याय मिलता है। अक्सर मैं जब पुलिस को कोई केस की सिफारिश करता हूँ तो ये कहते हुए वो असमर्थता व्यक्त करते हैं कि आपकी सहायता नहीं हो सकती क्योंकि ये मीडिया में आ गया, इसका वीडियो आ गया है। और कई बार ये भी देखते हैं कि जो हम लोग नहीं न्याय दे पाते हैं वो आपके द्वारा, आपकी रिपोर्टिंग से कई बार मिल जाता है। उदय जी अकबर के बारे में कह रहे थे, मैं आगरा का एमपी हूँ तो कल फतेहपुर सीकरी में मैं था चुनाव में। बिना पढ़ा लिखा आदमी होशियार बहुत था, पैर जमे नहीं थे। बाबर 1526 में पानीपत प्रथम इब्राहिम लोदी से जीता। सत्ताईस अट्ठाईस उनतीस तीस battle of Khanwa, battle of Chanderi, और मर गए। हुमायूं जिंदगी भर लड़खड़ाता रहा और लड़खड़ाते लड़खड़ाते गिरते हुए मर गए। अकबर चौदह साल का।
पढ़ाई लिखाई हो नहीं पाई थी, लेकिन समझ गया था कि यह बहुसंख्यक हिंदू का देश है। धार्मिक भावनाओं को छेड़ के अखंड भारत पर राज हो नहीं सकता। ये स्ट्रेटजी थी, बाई हार्ट नहीं था। चित्तौड़ का जो आप ज़िक्र कर रहे हैं, कायदे में सेकुलर था तो एक भी घटना नहीं होनी चाहिए थी, और होती तो उसकी सजा होनी चाहिए थी। दीन इलाही और सुलह कुल भी एक रणनीति थी, लेकिन जब मरा था तो आखिरी शब्द या अल्लाह ही बोला था, तो राजी नहीं हो सकता। वो शादी भी एक पॉलिटिकल शादी थी जोधा जी के साथ। वो नवरत्नों में तमाम मानसिंह और बीरबल और टोडरमल को शामिल करना भी एक रणनीति का विषय था। तो ज़िम्मेदारी तो बहुत है आपकी। उदय जी इतना स्पष्ट बोले हैं, शायद ना बोल पाऊँ, लेकिन बड़ी ज़िम्मेदारी है। इस देश को खतरा गिरते हुए भूजल स्तर से या बढ़ती हुई आबादी से, बढ़ती हुई अनुपात जो बिगड़ रहा है उससे और सांप्रदायिकता से, भ्रष्टाचार से भी बड़ा खतरा है। आपने तीन चार कैटेगरी, अति कट्टर, कट्टर, कम कट्टर, और कुछ को सहिष्णु बताया जिनको हम उंगलियों पे गिन सकते हैं। मुझे लगता है कि इसकी संख्या हज़ारों में भी नहीं होती है, और वो भी एक टैक्टिस है कि मुखौटा बना के सार्वजनिक जीवन में रहो और वो रास्ता फिर राज्यपाल और उपराष्ट्रपति के घर तक जाता है, जब वाइस चांसलर तक जाता है, सो कॉल्ड इंटेलेक्चुअल्स। लेकिन जब वहाँ से रिटायर्ड होते हैं तो फिर बयान असली दे जाते हैं। जब उस कुर्सी से हटते हैं तो फिर एक बयान देते हैं जिससे उनकी वास्तविकता नजर आती है। तो एक बड़ी बात कहने की हिम्मत कर रहा हूँ कि अक्सर बात होती है, अक्सर रेट होती है, संविधान का बेसिक स्ट्रक्चर पे आँच नहीं आना चाहिए। तो इस भारत का भी बेसिक स्ट्रक्चर ग्यारह सौ बानवे से पहले जो है वो अखंड भारत हिंदू राष्ट्र है। उसके भी बेसिक स्ट्रक्चर पर मैं लोहिया जी की इस बात से भी सहमत नहीं हो पाता हूँ। जो कहा करते थे कि गोरी गजनवी और नादिर शाह लुटेरे थे और अकबर, शेर शाह सूरी और रजिया हमारे पुरखे हैं। मैं उनके पैरों की धूल के भी बराबर नहीं हूँ, लेकिन मैं सहमत नहीं हो पा रहा हूँ। आपने जिस दिल्ली सल्तनत की बात की है, वो शरीयत से चलता था, कट्टरवाद ज़्यादा था। और फिर मुगलों का पूरा हिसाब देखो ना तो ठीक है, अकबर के समय कम हुई, लेकिन गुरु तेग बहादुर और गुरु गुरु अर्जुन जी की कत्ल से मैं जहांगीर को भी कभी माफ़ नहीं करूँगा। सोलह साल दारू पीता रहा तो फिर क्या करता? एक शेर कबाब और आधी शेर शराब हो, सारी सल्तनत नूर जहाँ की खूब हो की खराब हो। वो शवास में रहता तो कुछ और भी घटनाएँ होती। लेकिन उस पीरियड को देखो तो औरंगज़ेब ने सारी कसर निकाल दी ना। दूसरा, तलवार से उतना धर्म परिवर्तन नहीं हुआ जितना गंडे ताबीज से हुआ है। चाहे वो ख्वाजा गरीब नवाज़ साहब हों, चाहे हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया साहब हो, चाहे शेख सलीम चिश्ती साहब हो, या कलियर शरीफ हो, या बाराबंकी वाले हो, या आगरा में शेर जंग बाबा की वो हो। आज भी हमारे लोगों की संख्या ज़्यादा होती है बच्चे मांगने के लिए वहाँ पर, या नौकरी के लिए, या टिकट के लिए, या मंत्रालय के लिए, या राज्य मंत्री से कैबिनेट मंत्री के लिए। तो हमारा बुरा दिन हुआ था शुरू ग्यारह सौ बानवे। आप पर बड़ी ज़िम्मेदारी है इस भारत माता के लिए। कई बार तो समझ में आता है कि बचे कैसे हैं। ग्यारह सौ बानवे में बैटल ऑफ़ तराई सेकंड में लम्हों ने कथा की, सदियों ने सजा पाई। पृथ्वीराज चौहान को मोहम्मद गोरी ने हरा दिया। फिर हमारी सभ्यता, संस्कृति, धर्म, आध्यात्म, गीता, पुराण, महाभारत, उपनिषद ऋचाएँ सांस्कृतिक, साहित्यिक धरोहर पर आँच आई, हिंदी पर भी आई। उसके बाद कुतुबुद्दीन ऐबक, उसके बाद इल्तुतमिश, उसके बाद रजिया, रजिया के दो तीन नालायक भाई, उसके बाद अलाउद्दीन खिलजी, मोहम्मद खिलजी, जलालुद्दीन खिलजी, फिरोज तुगलक, मोहम्मद तुगलक, गयासुद्दीन तुगलक, सिकंदर लोधी, बहलोल लोधी, इब्राहिम लोधी, बाबर, हुमायूं, शेरशाह सूरी, अकबर, जहांगीर, शाहजहां, औरंगज़ेब। इतना बड़ा कालखंड है। अब उनको लगने लगता है वो रूलर थे, अब वो रैयत कैसे रहें? सारा यहाँ पर दिक्कत है। रूलर थे, रैयत रैयत अब कैसे बने?
सारी लड़ाई इस बात की हो रही है। दूसरी बात, सारी लड़ाई, सारी जड़ है ये खराब एजुकेशन की वजह से। गुड क्वालिटी एजुकेशन ही आप कह रहे हैं सहिष्णु को लेके चले, चलेंगे, लेकिन गुड क्वालिटी एजुकेशन एक दिन इस समस्या का थोड़ा हल कर सकती है। मदरसे में पढ़ेंगे तो उर्दू, अरबी, फारसी पढ़ेंगे, साहित्य सभी अच्छे हैं, लेकिन उस, उसको पढ़ेंगे तो पेश इमाम बन जाएँगे और फिजिक्स केमिस्ट्री पढ़ लेंगे तो अब्दुल कलाम बन जाएँगे। और जब अब्दुल कलाम कोई बन जाता है तो फिर उस दृष्टि से कोई नहीं देखता इस देश का आदमी। अब्दुल कलाम साहब की डेथ पर जब मैं आया था तो ऊँचे पजामे वाले और दाढ़ी वाले और टोपी वाले कम थे, इस दिल्ली के बच्चे थे जो अपनी पॉकेट मनी से दस रुपये का गुलाब खरीद के और वहाँ पर श्रद्धांजलि अर्पित करे। और मैं यूपी मिनिस्टर था, मैं उसको साढ़े तीन घंटे लगे, क्योंकि मैं नियम से चलता हूँ, मैं लाइन में रहा, साढ़े तीन घंटे बाद मेरा नंबर आया बच्चों की वजह से। पत्रकार साथियों से बस यही कहना चाहूँगा, बस मैं तो मेरे पर जितनी आपकी कृपा है शायद ही किसी पर रही होगी। मैं आज एक नई बात उजागर करने के लिए यहाँ खड़ा हूँ। जो लोग राजनीति में चुनावी राजनीति करते हैं और डरते हैं कि आपके लिए कितना बड़ा बजट लेके चलें तब चुनाव लड़ें, मैं खानदानी व्यक्ति को पहचान और अपमान याद रखना चाहिए। मैं आज इस इतने बड़े प्लेटफॉर्म पर कृतज्ञता ज्ञापित करता हूँ कि ज़िंदगी में छः चुनाव जीतने के पर मेरा एक रुपया भी खर्च आज तक मीडिया पे नहीं हुआ है। ये मैं स्वीकार कर रहा हूँ। और थोड़ा हम पे भी, हमारे बारे में भी सोचो कि अगर हम चार अखबार दैनिक जागरण, मैं आगरा की बात करता हूँ, मैं राष्ट्रीय बातें नहीं करता हूँ, दैनिक जागरण, अमर उजाला, हिंदुस्तान और एक आध अखबार और। अगर मैं आज भारतीय जनता पार्टी में विज्ञापन दूँ तो नए साल पर, होली पर, दिवाली पर, दशहरे पर, हरियाली तीज पर, पार्टी के गठन वाले दिन, दीनदयाल जी के जन्मदिन और पुण्यतिथि, श्यामा प्रसाद मुखर्जी के जन्मदिन पुण्यतिथि, अटल जी के जन्मदिन पुण्यतिथि, सरकार बनने पे, सरकार के दो साल होने पे, तीन साल होने पे, चार साल होने पे, तो अब सोचिएगा ये कितना बड़ा खर्चा होगा। क्या पचास हज़ार से कम का कोई विज्ञापन होता है? समाजवादी पार्टी में होता तो ईद पे, बकरीद पे और कुछ लोहिया जी के जन्म पर, मृत्यु पे, मुलायम सिंह जी के जन्म पर, मृत्यु पर, है या नहीं? कभी सोचिएगा, इसका दूसरा पहलू भी सोचिएगा, तो ये सब संभव है क्या? लेकिन मैं समदर्शी हूँ। जब एक अखबार मांग माँगता था शुरू के दिनों में, मैं मना करता था दूसरे में ना छप जाए, मैंने कहा नहीं, कहीं पे भी नहीं छपेगा। तो जो लोग चुनावी राजनीति में ये बात सोच के डरते हैं कि मीडिया का एक बहुत बड़ा एक बजट होना चाहिए। मैं ज़ीरो बजट से चुनाव लड़ता हूँ। बारह लाख में पहली बार एमपी, चौदह लाख में दूसरी बार एमपी, सोलह लाख में तीसरी बार एमपी, बीस रुपये में राज्यसभा का सदस्य, फ़ोटो स्टेट के बीस रुपये लगे थे कागजों के। इसके बाद छः लाख रुपए में एमएलए और मिनिस्टर, और जब ज़्यादा खर्च किया तो अखिलेश से हार गया। ज़्यादा खर्च करा तो फिर डिम्पल यादव से हार गया, फिर अक्षय से हार गया। करहल तो याद होगा। धन्यवाद कि आपने करहल को बहुत अच्छा कवर किया था। हार जीत थोड़े होती है बस। कातिल बहुत जलील हुआ मेरा सर काट कर हमने दिलों को जीत लिया जंग हार के। तो मैं यही कहना चाहता हूँ कि दो कदम अगर पॉलिटिशियन चलें तो आप लोग अच्छे सकारात्मक तो आप लोग चार कदम चलते हैं। आपको दिक्कत यह है कि संयुक्त राष्ट्र संघ का महासचिव वहाँ मरता है और हमारा मंडल अध्यक्ष एक शोक सभा करके सो कॉल्ड और आपके यहाँ आता है कि ये छपना चाहिए। ये बड़ी दिक्कत है। तो मैं समझ सकता हूँ कि मालिकों की भी अपनी अपनी समस्या है, एडिटर की भी अपनी है, आपकी भी अपनी, लेकिन जिन पत्रकार साथियों को ये विश्व संवाद केंद्र के द्वारा, इतनी बड़ी संस्था के द्वारा सम्मानित किया जा रहा है, मैं उनको बधाई देना चाहूँगा। और बहुत पहले और लोग पा चुके हैं और मैं तो लगता है कि ये विशेष अतिथि के रूप में सबसे छोटा आदमी आया हूँ। तेरह चौदह साल से जो विभूतियाँ आ रही थी वो हमारे लिए बड़े आदर्श थे। तो सबको बधाई। मुझे लगता है कोई शॉल या शील्ड मिलेगी, प्रमाण पत्र मिलेगा। इसकी कीमत पे तो जानी नहीं है। इस देश में इतने ज़्यादा जनसंख्या और इतने अच्छे काम हो रहे हैं, इतनी सोसाइटी है, इतने ट्रस्ट है, इतने एनजीओ हैं, पद्म पुरस्कारों की संख्या कम है। इसलिए विभिन्न संस्थाओं को सम्मानित करना चाहिए। मुझे लगता है ये एनसीआर की पद्मश्री है जो आपको मिल रही है, क्योंकि एक अच्छी संस्था के द्वारा मिल रही है। आपको बधाई बहुत बहुत, आपको धन्यवाद। और इसका फ़र्क बहुत पड़ता है। एक बार नौ साल की उम्र में प्राइमरी के टीचर ने मेरा नाम अंताक्षरी में लिख दिया और बहुत सारी चौपाइयाँ रटा दी हर अक्षर पर। तो मैंने अपना ब्लॉक जीता, तहसील जीता, जिला जीता और जिला जीतने पर जो इनाम के तौर पर मुझे अवार्ड मिला था वो रेक्सोना साबुन की एक सबसे छोटी वाली टिक्की मिली थी, लेकिन उसकी खुशबू से मैं आज तक महक रहा हूँ। उसके बाद Max Factor, M M L, lavender सब लगा डाले। वो मेरी स्व अर्जित थी, ये आपकी स्व अर्जित है। उस साबुन की टिक्की ने नौ साल की उम्र में स्टेज का डर दूर कर दिया, माइक का फोबिया दूर कर दिया, पैरों की कपकपाहट को दूर कर दी। तो हम चाहें रामलीला मैदान दिल्ली में बोलें या देश के सर्वाधिक बुद्धिजीवी पत्रकारों के सामने बोलें, और ये मंच तो बहुत ही समृद्धशाली है। मेरा विषय अच्छा नहीं हो सकता, लेकिन पैर नहीं कप पाते। उसके पीछे कारण है वो साबुन की टिक्की। तो आप लोगों को ये अवार्ड मिला है, और ये अवार्ड आम आदमी को मिलता नहीं है। मैं आत्म प्रशंसा के लिए नहीं आया हूँ, लेकिन मैं 26 साल से दिन में नहीं सोया हूँ। मैंने तीनों खाने नहीं खाए। जिंदा कैसे हूँ, खाना लेके चलता हूँ। अभी मैंने अक्षरधाम और यहाँ के बीच में अपनी लौकी तोरी कद्दू खाया है। कैसे संभव हो सकता है कि आठ बजे तो ब्रेकफास्ट पत्नी के साथ हो सकता है, बारह बजे लौट के डाइनिंग टेबल पर आओ, फिर तीन बजे हाई टी पीने आओ, फिर नौ बजे तो हो सकती है, चौबीस लाख लोगों की सेवा हो सकती है। तो ये नहीं संभव है। तो हमारी राजनीति बहुत आसान है। मैं एक छोटा सा फार्मूला भी बता रहा हूँ। मोदी जी का काम है बड़े प्रोजेक्ट, हम तो छोटे मोटे एमपी हैं। सड़क, स्कूल, बिजली, पानी, नाली, खरंजा, फाइनल रिपोर्ट, चार्जशीट, बंदूक का लाइसेंस, विधवा, विकलांग, वृद्धावस्था पेंशन, जात आय प्रमाण पत्र और शादी ब्याह, तेरहवीं, भागवत कथा, रसिया, दंगल, कव्वाली, कुआ पूजन, एकादशी का व्रत का उद्यापन, एजुकेशन कितना छोटा फार्मूला। लेकिन इसे करते हुए रात को कुर्ता ऐसा हो जाता है कि एनेस्थीसिया की ज़रूरत नहीं है, हम सुंघा देंगे तो मरीज बेहोश हो जाएगा। तो आप सबको ये अवार्ड मिला, इसके लिए मैं आपको बहुत बहुत बधाई देना चाहूँगा। और दो शेर सुन लीजिएगा। ये साइको लोग होते हैं साहब, थोड़े थोड़े क्रैक होते हैं जो अवार्ड पाते हैं। मेरी तरह कुछ जिद्दी भी होते हैं और आधे पागल होते हैं। नहीं मिल सकता, मिल ही नहीं सकता। अगर आप दोपहर का खाना घर पे, रात का खाना घर पे, डाइनिंग टेबल पे दोपहर में सो रहे हैं, कैसे हो सकता है? ये वो है जो एक्स्ट्रा काम कुछ चार घंटे दूसरों से करते हैं। तो जब से मैं चला हूँ, मेरी मंजिल पर नज़र है। इन आंखों ने कभी मील का पत्थर नहीं देखा, इसलिए ये लोग यहाँ तक आए। और आगे एक और शेर है कि मेरी ज़िंदगी एक मसलसल सफ़र है, मंजिल पे पहुँचा तो मंजिल बढ़ा दी। तभी आप लोग कहाँ से शुरू किया होगा, अपना अपना याद करो। चलो मैंने भी थानेदारी से शुरू किया है और शास्त्री भवन तक आ गया हूँ। आप लोग भी अपना याद करो कि किस अखबार से, किस चैनल से, किस रूप में शुरू किया था और आज कहाँ तक आप लोग पहुँचे हैं। मैं भी पत्रकार बनना चाहता था, लेकिन जब शोभना भरतिया को एमपी देखा तो आइडिया ड्रॉप कर दिया।
फिर नरेंद्र मोहन जी को अपने साथ राज्यसभा में देखा तो आइडिया ड्रॉप कर दिया। फिर महेंद्र मोहन जी को देखा संसद में तो फिर आइडिया ड्रॉप कर दिया और चार पाँच नाम लेना नहीं चाह रहा हूँ। आप जान ही रहे होंगे वो कौन से। बहुत बहुत धन्यवाद आपने इतनी वंडरफुल ऑडियंस के सामने मुझे अपनी बात कहने का अवसर प्रदान किया। मैं निजी तौर से आपका धन्यवाद देना चाहूँगा कि देश में एक लौता पॉलिटिशियन हूँ, जिसको कभी आपने परेशान नहीं किया। मैं पुलिस में था तो पास आउट के समय अपने प्रिंसिपल से पूछा था कि क्या, कैसे नौकरी की जाए। तो उनका दो लोगों से बच जाओगे तो सस्पेंड नहीं होगे। एक पत्रकारों से मत उलझना, एक वकीलों से नहीं उलझना। थोड़े दिनों बाद मैंने देखा कि किरण बेदी उलझ गई हैं दिल्ली में तो फिर उधर जाना पड़ा कहीं नॉर्थ ईस्ट में। तो मैं कभी नहीं लड़ा हूँ। वैसे केवल एक इल्तिजा रहती है कि चेहरे पर धूल हो तो ज़रूर दिखाना, लेकिन आईने में धूल हो तो ज़बरदस्ती चेहरे पर लगाने की कोशिश नहीं करना। बस इतनी छोटा सा एक निवेदन रहता है। बहुत बहुत धन्यवाद।